देखो स्टैंडर्ड डेविएशन का एक और फॉर्मूला है that is based on the actual data मतलब उसमें क्या है, आपको कुछ भी नहीं निकालना डेविएशन वगैरह कुछ नहीं निकालना, बस आपको क्या करना है, जो एक्स गिवन है उसका स्क्वायर कर दिया। ठीक है? वो आप कैलकुलेटर का यूज़ करके निकाल लेंगे। अब इसका एक फॉर्मूला है summation x square by n मतलब यहाँ पे याद रखना समेशन एक्स स्क्वायर का मतलब यहाँ पे क्या है, जो आपने पहले एक्स स्क्वायर करना है, फिर इसका सम करना है। यहाँ पे तो उस वाले की बात हो रही है। और यहाँ पर है कि समेशन एक्स का उसका स्क्वायर करना है। समेशन एक्स बाय एन जो आएगा उसका स्क्वायर करना है। तो इसमें डिफरेंस समझना, ये फॉर्मूला याद रखने की कोशिश करें, ये ईजी भी है और ये अप्लाई करने में भी आसान है। तो ये हो जाएगा आपका, बस आपने ये वाला यूज़ करा तो आपको या तो ये वाला फॉर्मूला भी याद रख सकते हो या फिर आप सिंपल जो हमने स्टार्टिंग में किया x minus x bar by n का अंडर रूट और इसका स्क्वायर, बस ये याद रखना इसमें इसका स्क्वायर है, एन का नहीं है, ठीक है, यानी summation x minus x bar का स्क्वायर बाय एन, ठीक है। अब या तो इन दोनों में से कोई भी आप फॉर्मूला याद रख सकते हो, ट्राई करो कि अपना बेशक आप एक फॉर्मूला याद करो सो that जो आपके एग्जाम में यूज़ हो जाए। ज़्यादा फॉर्मूला याद करने के चक्कर में क्वेश्चन गलत नहीं करना है, तो आप अपना सिर्फ एक या दो फॉर्मूले याद रखो स्टैंडर्ड डेविएशन के, ठीक है। पेपर में ऐसा नहीं आएगा कि आपको किस फॉर्मूले से करना है क्वेश्चन, तो आप अपने हिसाब से जो भी आपको आसान लगे, जो भी आपको ईजी लगे अप्लाई करने में, वो आप अपने फॉर्मूले रखो, ठीक है। तो अब जैसे मान लो यहीं पर आ जाता है इसका एज्यूम, अगर मान लो मैंने बताया अगर एफ आएगा, अगर डिस्क्रीट सीरीज होगी तो जितने हमने पहले फॉर्मूले किए हैं सब सेम रहेंगे, बस क्या हो जाएगा उसके साथ एफ मल्टीप्लाई हो जाएगा। जैसे मान लो ये वाला फॉर्मूला किया था मैंने, अगर यहाँ पर डिस्क्रीट होगी तो क्या हो जाएगा summation f x minus x bar और नीचे हो जाएगा समेशन एफ। सिमिलरली इस वाले फॉर्मूले में क्या होएगा समेशन एफ आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर भी एफ एक्स के साथ मतलब एफ आ जाएगा हर जगह। जैसे फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो ये वाला क्वेश्चन है, जैसे ये वाला है, इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ये इसका मतलब एफ स्मॉल एक्स स्क्वायर का मतलब क्या होता है, स्मॉल एक्स का मतलब होता है capital X minus x bar, तो ये क्या बन जाएगा summation f x minus x bar का whole square by n, n मतलब समेशन एफ। तो इसमें क्या करना है पहले आपको कि अगर मान लो एक्स और एफ गिवन हो तो पहले आप एक्स माइनस एक्स बार निकालेंगे, पहले मीन निकालेंगे यानी कि एक्स बार, पहले मीन निकालेंगे, सेकंड ये फर्स्ट कॉलम है, फिर सेकंड बनाएंगे आप एक्स माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर का कॉलम, फिर जो ये आएगा इसको मल्टीप्लाई करेंगे इस एफ से यानी कि f x minus x bar का होल स्क्वायर, फिर जो यहाँ सम आएगा आप इसका यूज़ करेंगे किसमें, फॉर्मूले में, जो उसका जो कि फॉर्मूला है summation f x minus x bar का होल स्क्वायर बाय एन इसका अंडर रूट, ये फॉर्मूला हो जाएगा आपका स्टैंडर्ड डेविएशन का in discrete series. Similarly assume mean का फॉर्मूला क्या होगा, सेम वही था जिसमें बस अब क्या लग जाएगा यहाँ पे एफ, मतलब क्या करोगे आप, अगर आपको एक्स और एफ गिवन हो, पहले आप एक्स में से आप कोई भी एक नंबर को एज्यूम मीन मान लो, इन्होंने माना है सिक्स को, आप डी निकाल लोगे, डी कैसे निकालेंगे, x minus a, x minus a, x minus a से क्या निकाल लिया डी, फिर आप निकाल लो एफ डी, एफ डी मतलब इसको इससे मल्टीप्लाई कर लो, <clears throat> फिर आप निकाल लो यहाँ यहीं पे आप पेश कॉलम बना लो डी स्क्वायर का, डी स्क्वायर का मतलब कॉलम मतलब ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा four one zero one four nine. अब इस जो डी स्क्वायर आया इसको मल्टीप्लाई कर दो एफ से, तो ये आ जाएगा आपका। अब आपको इन दोनों का सम चाहिए, यानी कि फॉर्मूले के हिसाब से आपको क्या चाहिए, समेशन एफ डी स्क्वायर, यानी कि ये वाला इसकी वैल्यू रखी और समेशन एफ डी मतलब ये माइनस थर्टी वन, इसको सॉल्व करा, फॉर्मूले में पुट करा, सॉल्व करो। फिर ऐसे ही स्टेप डेविएशन मेथड है। स्टेप डेविएशन में जिसको करना करना, बस मैं वीडियो में करवा रही हूँ, जिसको करना है वो करेगा, वरना बेशक ये मेथड छोड़ भी सकते हो। यहाँ पर क्या है, बस जो डी था वो क्या बन जाएगा अब डी डैश। डी डैश मतलब, डी डैश का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका x minus A by I, x minus A by I मतलब जैसे मान लो आपका टेन है, ten minus forty, ten minus forty, ठीक है, ten minus forty by I, I मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे कॉमन फैक्टर। कॉमन फैक्टर मतलब जहाँ पर डिफरेंस क्या हो, दस दस का ही हो। ये वाला मेथड वहीं यूज़ हो सकता है जहाँ पर आपके एक्स के बीच में डिफरेंस क्या हो, सेम हो। इसलिए आप ये वाला मेथड छोड़ दो, ये वाला मेथड कि इसकी ये कहीं कहीं अप्लाई हो सकता है सिर्फ, तो ये वाला मेथड आप इसको आप स्किप कर सकते हो। बस समझने के लिए याद रखो ये वाला मेथड वहाँ यूज़ होता है जहाँ पर डिफरेंस क्या हो, एक्स के बीच में सेम हो। जैसे यहाँ पर क्या है, दस दस का डिफरेंस है, तभी ये वाला मेथड अप्लाई कर सकते हैं, ये फॉर्मूला हम लगा सकते हैं।